हेलो फ्रेंट्स मैं सुसील आप सभी को एसके सी टामस में शुकत करता हूँ दोस्तो अभी के वीडियों में हम लोग्त देखेंगे दोस्तो प्रोफिट एंड लॉस जी दोस्तो लाव और हानी के इंपॉटेंट कोश्चन्स देखेंगे दोस्तो तो आज की विडियो में दोस जान लेते हैं कि क्रेमुल क्या होता है। क्रेमुल क्या होता है जैनि कि वह मुल जिस पे कोई बस्तू खड़ी शाती है उस मुल कोई बजाती है। उसे उस बस्तू का बिक्रे मुल कहते हैं यानि की SP कहते हैं ठीक है और जिस मुल पे हम कोई भी समान खड़ देंगे उसे हम CP कहेंगे तो यह आपको याद रखना पड़ेगा ठीक है चलेंगे हम लोग आगए इसका लाव और हानी के बारे में करे मुल से अधिक हो यानि की दोस्तो SP जो होगा CP से ज़्यादा होगा ठीक है SP जो होगा CP से ज्यादा होगा तो हमें प्रोफिट होता है थम्हारा यहाँ से प्रमूला बोनता है कि जब भी निकालेंगे तो प्रोफिट बरावर SP मैनस CP उसी प्रकार हानी पिर आगर आते हैं तो हानी का मतलब होता है लॉस यदि किसी बज़तू का करैमल से अधिक हो तो वहां Frasic होता है यानि कि लॉस निकालने के लिए CP – CP हमेसा बढ़ा होगा किस से? SP से तो किसी पर हानी हो जाएगा तो चलते हैं दोस्तों इसी से related कुछ questions की और questions की और जाने से पहले दोस्तों हम बात करते हैं इसी पे discuss करते हैं कहता है profit तो निकल गया अब हम लोगों को दे देता है profit percent निकालने के लिए तो profit percent निकालने के लिए क्या करते है SP-CP क्या रहा है profit आ रहा है तो जो profit आया उसी में दोस्तों multiply करते हैं 100 से और बटा में जो आता है यानि कि मुल्यमान जो इसका मुल्यमान हमेशा होता है दोस्तों क्या आता है तो क्रेमूल जब भी profit percentage निकालना है तो वह क्रेमूल पे ही न करन बिशलashedने कि निकालना है तो लस परसेंटेज निकालने के लिए ज़ए निकलेगा जब भी निकलेगा सिपिवी निकलेगा इसे आप नोटी कर लिए अपने कॉपी में जो हुआ थे इन्पोर्टेंट होने वाला है दोसके हम कौश्चन की औरफ जी हाँ मेरे दोस्त एगर बात करते questionFast की तो question Form 1 क्या करते है लिए किसी बस्तू को 800 रुपिया में खरीद कर 900 रुपिया में बेच दिया जाए तो लाब परतीषत क्या होगा जी हां दोस्त तो लाब परतिशत क्या होगा तो खरीद कर मतलब दोस्तो CP जो हो गया कितना हो गया 800 हो गया और SP बेचा कितना में 900 में तो SP 900 हो गया तो यहां क्या हो रहा है दोस्तो खरदा है 800 में बेचा है 900 में तो कहीं ना कहीं यहां लाब हो रहा है तो यानि कि दोस्तो प्रोफिट जो हो रहा है हमारा प्रोफिट कितना का हो रहा है 100 का प्रोफिट आप देख रहे हैं तो पूछ क्या रहा है लाब परतीशत पूछ रहा है लाब परतीशत तो प्रोफिट परसेंट पूछ रहा है दोस्तो प्रोफिट परसेंट इकल टू क्य तो एक सो बटा आठ बच रहा और यह एक सो बटा आठ को अगर दोस्तों हम यहां से काटते हैं तो चार और यहां से पचास यहां से दो और यहां से पचीस यानि की साढ़े बारा यानि की पचीस बटा दो यानि की साढ़े बारा परसेंट जो दोस्तों हमारा और इससे आगे चलेगा तो और सारी बी कोश्चन इंपॉर्टेंट बताया जाएगा आपको तो आज सिर्फ इंट्रॉडक्शन के लिए थोड़ा बहुत कोश्चन बताया जा रहा है चलेंगे में नेस्ट कोश्चन की दोस्तों अपके स्क्रीन पे क्या कहता है कि कमलेस 25-500 रुपया में मुवाइल खरिद कर टीपू से 3,000 रुपया में बेच दिया कमलेस ने क्या किया 2500 रुपया में मुवाइल ख़र दा यानि कि उसका CP कितना हो गया थो 25 हो गया और बेचा कितना में तो SP हो गया कितना, 3000 हो गया, अब यहां से LAB कितना हो रहा है दोस्तों, तो 500 रूपया की LAB हो रही है, तो पूछ क्या रहा है कि LAB परतीषट क्या होगा, तो LAB परतीषट प्रोफिट प miraculous जो निकालते हैं दोस्तों, तो प्रोफिट हो जागा 500 multiplied juda पिप्टा कितना हो जगा मुल्य मान सी को राइट आंसर होगा यह बिल्कुल राइट अनसर होगा तो उम्मीद करता है कि आप समझ रहे होंगे कहीं भी दिक्कत नहीं हो दोस्तो अगर वीडियोस और अच्छी लग रहे हैं यह तो लाइक भी कर लिजिए और दोस्तो के बीछ में सेर भी जिकिजिए और अभी तरह को सब्सक्राइब नहीं किए तो जड़े जड़े सब्सक्राइब करके चलेंगे हमने आप कैसे स्किरिन पर कहता है कि 21 Ow 9 गाय खरिद कर 700 रुपिया में बेच देता है तो उसका परतीशत लाब होगा यहां नहीं होगा तो हम देख रहे हैं दोस्तों यहां प्यूज जो है खरिदना मतलब CP CP cost price तो 800 रुपिया में वो खरदा लेकिन वो बेचा कितना में दोस्तों 700 रुपिया में बेच दिया यानि कि यहां पर जो है 800 में खरदा 700 में बेच दिया तो हानी हो रहा है यानि कि लॉस हो रहा है तो लॉस जो हो रहा है कितना को रहा है लॉस दोस्तों 100 रुपिया का लॉस हो रहा है अब देख रहे हैं यहां से तो यहां से तो लाब परसेंट निकला गए नहीं तो क्या निकलेगा दोस्तो हानी परसेंट निकलेगा तो हानी परसेंट जब निकालते हैं तो क्या होगा हानी कितना का ओड़ा एक सो का मल्टिपलाई कितना से करते हैं एक सो और बाई में मुल्ले मान लेते हैं राइट आंसर होगा अपसंस नमबर ए तो मीद करता हूं कि आप समझ गया होगे कहीं भी दिक्कत नहीं होगी जहां भी दिक्कत है आप कॉमेंट करके जरूर पूछ ले तो इसी तरह के वीडियो में आप से मिलेंगे अगले वीडियो में नई जोस नई इनरजी नई के साथ तब तक के लिए नमस्कार अपने आस पास स्वक्षता बनाए रखिए धन्यवाद